हे गाइस, anshu ka pakwan में आप सभी का स्वागत है। अभी आप मेरे हाथ में ये देख रहे हैं ना, ये क्या है, आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। तो चलिए मैं आज आपको सबसे पहले अपने गार्डन में ले चलती हूँ। मैं अपने गांव आई हुई हूँ और मेरे गांव में ना Ghiya का पौधा लगा हुआ है और उसमें ढेर सारे Ghiya भी फले हुए हैं। तो मैं जैसे ही छत पे गई ना तो मुझे देखते ही ना Ghiya को रुका नहीं गया। ऐसा लगा कि मैं क्यों ना आज एक वीडियो ही बना लूँ इस Ghiya के साथ और आप सभी के साथ इस रेसिपी को भी शेयर कर दूँ और अपने गार्डन में भी आप लोगों को घुमा दूँ। तो देखिए कितना हरा भरा और मस्त ये Ghiya लटक रहा है ना, बिल्कुल गोल वाला है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि आप लोगों को का भी मन कर रहा है ना कि इस ताज़े ताज़े Ghiya को तोड़ लूँ और फटाफट से रेसिपी बना लूँ। किस किस का मन कर रहा है कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब इस तरह से सारे Ghiya को मैं आपको पहले दिखा दे रही हूँ, फिर इसमें से एक मस्त सा Ghiya कट करूँगी। तो ये छोटू सा Ghiya है, बेबी Ghiya, ये अभी रेडी नहीं हुआ है, ये भी धीरे धीरे बड़ा हो जाएगा। तो चलिए मैं गार्डन में चलती हूँ। मुझे देखते ही ना फ्रेंड्स इस Ghiya को रुका ही नहीं गया, ऐसा लगा कि सारे Ghiya को क्यों ना कट कर लूँ, पर सारे Ghiya को कट करती तो फिर उतनी रेसिपी बनाती तो खाने वाले भी तो होने चाहिए। तो इसीलिए आज मैं इसमें से बस दो Ghiya ही कट की हूँ। तो चलिए पहले मैं एक Ghiya कट कर ले रही हूँ, फिर मैं यहाँ पे एक दूसरा वाला भी कट कर ले रही हूँ, बिल्कुल इसी साइज़ का। मैं जब Ghiya की ये रेसिपी बनाती हूँ ना अपने घर में तो सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है। इतना आसान है इसे बनाना और खाने में उतनी ही ये टेस्टी भी लगती है। तो चलिए मैं यहाँ पे दो Ghiya को कट कर ली हूँ। अब मैं इसे ले चलती हूँ किचन की तरफ। तो चलिए अब नेक्स्ट प्रोसेस करते हैं। देखिए, देख रहे हैं मैं थोड़े से आपको पौधे भी दिखा दे रही हूँ। तो अब मैं इसे किचन में ले आई हूँ। अब मैं इसके बैक पार्ट को कट कर ले रही हूँ। और एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी फ्रेंड्स कि अगर आप लोगों को मेरी आज का ये वीडियो बनाने का तरीका और मेरी रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट भी कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को फ्रेंड ग्रुप्स में और फैमिली वालों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो मैं यहाँ पे Ghiya को चार भाग में कट कर ले रही हूँ। उसके बाद इसके छिलके को हमें रिमूव कर लेना है। इतना ताज़ा ये Ghiya है ना कि देखकर आपका मन नहीं करेगा कि इसके छिलके को भी फेंकूं। तो मैं इसके छिलके की भी रेसिपी बनाई हूँ, पर इस वीडियो में मैंने नहीं अपलोड किया है ये रेसिपी। नेक्स्ट टाइम मैं जब बनाऊंगी तो आपके साथ शेयर ज़रूर करूंगी, क्योंकि मैं छिलके की वीडियो रिकॉर्ड नहीं की हूँ। बस मैं आज Ghiya की ही रेसिपी बना रही हूँ और इस Ghiya को अच्छे से कट करके वॉश कर लेना है और इस तरह से हमें छोटे छोटे टुकड़ों में Ghiya को कट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे एक प्याज भी कट कर ली हूँ। तो चलिए इस तरह से Ghiya और एक प्याज को हमें कट करके लेना है और अब हमें नेक्स्ट प्रोसेस करना है। तो मैं आज इस Ghiya की sabji को बनाने वाली हूँ चूल्हे पे, तो बिना गैस जलाए हुए बनाएंगे फ्रेंड्स। तो आज मैं गांव में थी तो मेरा तो मन कर रहा था कि बिल्कुल देसी अंदाज में खाना बनाऊँ। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे लकड़ी को जोड़ ली हूँ इस चूल्हे में, मतलब कि मुझे पूरी तरह से जोड़ना तो नहीं आता, वो मेरी सासू माँ ने जोड़ा है। उसके बाद मैं यहाँ पे कढ़ाई रख दी हूँ और उसके बाद इसमें दो चम्मच तेल डाल देना है। तेल आप अपने ज़रूरत के हिसाब से डालें, ऐसे भी Ghiya ki sabji में ज़्यादा तेल वगैरह डाली नहीं जाती है। उसके बाद यहाँ पे मैंने सूखी लाल मिर्च डाल दी है, आप चाहें तो हरी मिर्च का इस्तेमाल करें और इसे अच्छी तरह से क्रैकल हो जाने दें। उसके बाद हमें यहाँ पे कटे हुए प्याज को डाल देने हैं और प्याज को डालने के बाद इस प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेना है, तब तक जब तक कि प्याज का कलर बिल्कुल इस तरह का ना हो जाए। देखिए, देख रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह से प्याज को भून करके लीजिएगा। उसके बाद हम यहाँ पे कटे हुए Ghiya को डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे कटे हुए सारे Ghiya को डाल दे रही हूँ। अब मैं चूल्हे पे इसलिए बना रही हूँ ना कि Ghiya जो है ना बिल्कुल ताज़ा है और ताज़ा जो Ghiya होता है ना उसमें पानी बहुत ज़्यादा रिलीज़ होती है। इस तरह से हमारे यहाँ चूल्हे की सुविधा थी तो मैं इसी पे बना ली। अब हमें इसे कवर करके जब तक के लिए पकने देना है। देखिए अब मैं आपको कवर हटा के दिखा रही हूँ। इसमें हमें थोड़े से हल्दी के पाउडर डालने हैं और स्वाद अनुसार हमें यहाँ पे नमक भी ऐड कर लेना है। इस दोनों चीज़ों को डालने के बाद इस Ghiya को हमें अच्छे से मिक्स करना है और तब तक पकाना है इसका पानी रिलीज़ ना हो जाए। ढेर सारा मात्रा में इसमें से पानी रिलीज़ होता है। फिर इसे ढक करके हमें आराम से तीन से चार मिनट के लिए पकाना है, पर बीच-बीच में ढक्कन हटाकर हमें इसे मिक्स भी करते रहना है। पर आप चाहें तो इसे गैस पे भी बना सकते हैं। हमारे यहाँ ये चूल्हे की सुविधा थी तो मैं सोची कि चलो आज अपने गांव ही आई हूँ तो इस चूल्हे पे इस Ghiya की रेसिपी को बना लेती हूँ। बिना मसाले के इस Ghiya की रेसिपी को आप लोग भी बना करके देखिएगा, आपके भी परिवार में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। बस इसे बनाने के लिए हमें तेल चाहिए, हल्दी चाहिए और नमक चाहिए, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं चाहिए। और ये सब्जी ना इतनी मीठी लगती है खाने में क्योंकि ये बिल्कुल पेड़ का और ताज़ा ताज़ा Ghiya है। अब हमें इसमें डाल देने हैं थोड़े से कटे हुए धनिया के पत्ते और इसके पानी को अच्छी तरह से सुखा लेना है और हमें इसे भून लेना है। अगर आप गैस पे बना रहे हो तो मीडियम फ्लेम पे बनाएं और इसके पानी को सुखा लें। तो लीजिए, सुपर टेस्टी और हेल्दी Ghiya की हमारी ये मज़ेदार सी रेसिपी बन करके तैयार हो चुकी है। हमारे घर में ये Ghiya ki sabji सभी को चावल के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। आपके यहाँ किस चीज़ के साथ Ghiya की ये रेसिपी सभी को पसंद आती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।